हेलो एवरीवन, आज है ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Ashok Leyland के बारे में। और देखिए आज इसके बारे में बात करना बनता भी है क्योंकि आज इस कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट सामने आए हैं और नतीजे जो है वो एक्चुअली मेरे हिसाब से फिफ्टी फिफ्टी है, मतलब अच्छे भी है बुरे भी है। बातचीत करेंगे इस वीडियो में कि नतीजे कैसे आए हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Ashok Leyland का जो शेयर है वो अभी एक सौ अस्सी रुपये से भी ऊपर ट्रेड कर रहा है। जैसे ही रिजल्ट्स आए एक बड़ी रफ्तार हमें यहाँ पर देखने को मिली, बड़ी रफ्तार देखने को मिली। लेकिन मुझे हैरानी नहीं होगी कि जब मार्केट क्लोज होगा तो ये जो साढ़े तीन परसेंट की तेज़ी है शायद वो दो परसेंट के आसपास की रह जाए। देखा जाए तो जो रिजल्ट्स हैं वो एवरेज है, अच्छे मैं कहूँगा, लेकिन अभी अगर आप देखोगे तो बहुत सारी कंपनी ना ऑटोमोबाइल की बहुत बड़ी रफ्तार दिखा चुकी है। Ashok Leyland ने जस्ट अभी पिकअप पकड़ी है। यहाँ पर एक महीने में अगर आप देखो तो ग्यारह परसेंट का जंप देखने को मिल रहा है। पिछले एक साल की अगर हम बात करें तो तेईस परसेंट की रफ्तार है। इस बीच जो लोअर लेवल था इसका, जो अभी एक सौ चौंतीस रुपये के आसपास का ही था, और अप्रैल महीने से अब तक इसने अच्छी रफ्तार पकड़ी है। लेकिन एक चीज़ याद रखिए, बड़ी रफ्तार के बाद करेक्शन दिखाया है। इस बार भी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि शायद हो सकता है कि अभी भी यहाँ से तीन चार परसेंट और ऊपर चला जाए, लेकिन उसके बाद एक करेक्शन मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, ठीक है। और जहाँ तक बात रही रिजल्ट्स की, तो देखो रिजल्ट्स अगर आप देखोगे ना, आर्टिकल्स वगैरह अगर आप ओपन करके देखो तो आपको देखने को मिलेगा कि भैया प्रॉफिट में साढ़े सात सौ परसेंट का जंप आ गया, पाँच सौ पचहत्तर करोड़ का मुनाफा इसने कमाया, डेफिनेटली कमाया है। लेकिन देखो यार पिछले साल से कंपेयर करोगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा, पिछले क्वार्टर से भी कंपेयर करना ज़रूरी है। तो ये जो नतीजे आए हैं उसके बारे में अगर हम बात करने जाए सबसे पहले तो इनकी जो टोटल इनकम है, ठीक है, इस बार की जो टोटल इनकम इनकी रही है वो तकरीबन रही है आठ हज़ार दो सौ चालीस करोड़ की रही है टोटल इनकम इनकी। तो अगर आप पिछले साल के क्वार्टर से कंपेयर करोगे जो कि सात हज़ार दो सौ पचास करोड़ के आसपास था, तो उसके मुकाबले आपको अच्छा ग्रोथ देखने को मिलेगा। लेकिन इससे पहले का जो क्वार्टर रहा है ग्यारह हज़ार छः सौ पैंसठ करोड़, तो उसके मुकाबले इनकम में गिरावट आई है, बड़ी वाली गिरावट आई है। हालांकि ये एक्सपेक्टेड होता है क्योंकि देखो जो जून का जो क्वार्टर होता है उसमें डिमांड घटती है ऑटोमोबाइल की, क्योंकि अगर हम बात करें, अगर हम मार्च की बात करें, दिसंबर की बात करें, तो वो टाइम ऐसा होता है जहां पर भैया बिक्री होती है, फेस्टिवल सीजन आप कह लो वगैरह, तो बिक्री होती है। ये इस बार भैया पूरा खाली रहता है, तो फिर भी इनका जो रेवेन्यू है वो उतना ख़राब मेरे हिसाब से नहीं है। एवरेज मैं कहूँगा इसको, अफलातून एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मैं नहीं कहूँगा। पिछले साल के मुकाबले डेफिनेटली ग्रोथ आई है, पिछले क्वार्टर के मुकाबले एक बहुत बड़ा डिक्लाइन आप कह सकते हो कि यहाँ पर देखने को मिल रहा है। लेकिन बात करें प्रॉफिट की, तो देखो प्रॉफिट अगर आप पिछले साल से कंपेयर करोगे जो कि भैया अड़सठ करोड़ का था, तो उसके मुकाबले आपको लगेगा कि यार बहुत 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 पैसा कमा लिया इसने, क्योंकि पाँच सौ पचहत्तर पाँच सौ पचहत्तर करोड़ का रहा इस बार। तो उसके मुकाबले आपको बहुत अच्छा लगेगा कि यार क्या मज़ा आ गया, ठीक है, वो रहेगा। लेकिन इससे पहले के क्वार्टर में साढ़े सात सौ करोड़ का था, तो उसके मुकाबले डिक्लाइन है और ये एक्सपेक्टेड होता है। देखो ख़राब नहीं है ये, इस बार के जो रिजल्ट्स हैं वो अच्छे हैं, पहली चीज़ ख़राब नहीं है ये, अच्छे ये नतीजे हैं। लेकिन अगर पहले के क्वार्टर से कंपेयर अगर करोगे तो आपको कम लगेगा। इवन आप दिसंबर से भी कंपेयर करोगे तो भी उतना बड़ा ग्रोथ आपको शायद देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि फेस्टिवल सीजन में ऑटोमेटिकली बिक्री ज़्यादा आपको देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर अगर आप देखो जून क्वार्टर जो है वो हमेशा मंदा रहता है, ठंडा रहता है, तो वही रहा है यहाँ पर भी। लेकिन फिर भी इस बार अच्छा प्रॉफिट कमाया है, इस बार अच्छा मुनाफा इन्होंने कमाया ज़रूर है, जो कि एक अच्छी बात है। और बाजार ने भी उसको वेलकम किया और उसकी वजह से आज तेज़ी देखने को मिल गई। लेकिन मुझे लगता है कि मैनेजमेंट की कमेंट्री के बारे में भी सुनना ज़रूरी है। और देखो मैनेजमेंट की जो कमेंट्री होती है वो काफ़ी हद तक आपको आने वाले दौर में इनका फ्यूचर प्लान बताती है। कंपनी का जो एम डी सी ओ है Ashok Leyland के, उनका कहना है कि with expansion in revenue and efficient cost management we have seen our bottom line improving substantially while we continue to expand our market penetration on the back of efficient product and expanding the network, we shall remain focus on achieving and sustainably our double digit profit. और सिंपल सी बात है, उनका कहना है कि देखो भैया आगे भी हम इस तरीके से प्रॉफिट करते रहेंगे। और यहाँ पर अगर आप बात करोगे तो अभी हाल फिलहाल में Ashok Leyland को 800 करोड़ रुपए की कीमत का ऑर्डर मिला है इंडियन आर्म फोर्स की तरफ से, जो कि एक अच्छी बात है। अगर हम रिसर्च एनालिस्ट प्रभुदास जो लीलाधर के रिसर्च एनालिस्ट है हिमांशु सिंह, उनके तरफ से स्टेटमेंट आया कि overall strong set of numbers on both revenue and margin beating our and street consensus estimate, जो एस्टिमेट है उसको बीट कर रहा है। The company had noted that demand should improve from second quarter जो है फाइनेंशियल 2024 का onwards as first quarter volume performance was impacted due to pre buying. यहाँ पर यह है कि भैया जो ऑलरेडी जो प्री बाइंग आई थी लास्ट फाइनेंशियल ईयर के आखिरी क्वार्टर में, तो उसके चलते थोड़ी सी डिमांड आपको ठंडी पड़ती नजर आई है यहाँ पर, लेकिन सेकंड क्वार्टर में डिमांड पिक्ड अप यहाँ पर हो सकती है, ये उनका यहाँ पर कहना है। और देखो Ashok Leyland जो है वो ईवी वाले स्पेस में भी अपने आप को एक्सपांड कर रही, जो कि अच्छी बात है। मेरे हिसाब से एक बेहतर तेज़ी की तरफ Ashok Leyland हमें बढ़ता हुआ नजर आया, लेकिन याद रहे जब भी बड़ी रफ्तार आई, इससे पहले भी देखो तो एक सौ पाँच रुपये के लेवल से बढ़कर ये एक सौ पैंसठ पे गया था, ठीक है, बाद में करेक्शन देखने को मिला। इस बार भी मुझे लगता है कि बड़ी रफ्तार आई ज़रूर, शायद यहाँ से थोड़ा सा और ऊपर की तरफ उठ जाए, लेकिन उसके बाद एक बड़ा करेक्शन यहाँ पर रहेगा। जो जिस लेवल पर है मेरे हिसाब से अगर है पोर्टफोलियो में है तो रखे रहना चाहिए, लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, मैं थोड़ा सा वेट करूँगा, ये मेरा ओपिनियन है। जहाँ तक बात करी जाए इनके मार्केट कैप की तो 51,000 करोड़ से भी ज़्यादा का है। कंपनी का पी रेशो 41 का है, जो कि एवरेज इंडस्ट्री से कम है, लेकिन फिर भी अगर थोड़ा सा और ऊपर उठ जाएगा तो हाँ थोड़ा सा महंगा उस लेवल के आसपास ये चला जाएगा। जहाँ तक डिविडेंड की बात करी जाए तो पे किया है इसने, पिछले साल दो रुपये सॉरी एक रुपये का पे किया था, इस बार इन्होंने दो रुपये साठ पैसे का पे किया है। मतलब अच्छा डिविडेंड कहूँगा कि धीरे धीरे डिविडेंड में इंप्रूवमेंट आ रहा है। जहाँ तक नंबर्स की बात करें वहाँ पर भी इंप्रूवमेंट हमने देखी, और जहाँ तक बात करें शेयर होल्डिंग की तो प्रमोटर के पास जो होल्डिंग है वो तकरीबन तकरीबन बनती है 51.53% की होल्डिंग है। प्रमोटर का एक भी शेयर गिरवी नहीं है, सॉरी 19.04% की होल्डिंग प्रमोटर की यहाँ पर गिरवी है, लेकिन लंबे समय से उतनी होल्डिंग गिरवी आ रही है, तो कोई बहुत बड़ा चेंज नहीं आया है। हालांकि पब्लिक ने यहाँ पर बिकवाली करी है, पब्लिक लगातार दो क्वार्टर से बेच रहे हैं। 11.93% की होल्डिंग जो पब्लिक की थी वो घट के 11.38 पर आई, फिर घट पे फिर और घट के अभी लास्ट जो जून क्वार्टर का डेटा आ चुका है लेटेस्ट, उसमें 11.01% पर आ चुके हैं ये। लेकिन दूसरी ओर एफ आई ने बाई करा है, यहाँ पर आप देखें 14.85% की एफ आई की होल्डिंग बढ़ के 16.59 पर आई, मतलब बहुत बड़ी क्वांटिटी एफ आई की तरफ से यहाँ पर खरीदी गई है। म्यूचुअल फंड्स ने बिकवाली करी है, 14.52% की जो म्यूचुअल फंड की होल्डिंग थी वो घट के 13.24 पर आई है। इंश्योरेंस वालों ने भी बिकवाली करी है, 5.81% की होल्डिंग 5.64 पर आई है। तो देखा जाए तो पब्लिक ने बेचा है, म्यूचुअल फंड ने बेचा है, इंश्योरेंस वालों ने भी यहाँ पर बेचा है, और खरीदा किसने है, एफ आई ने यहाँ पर खरीदारी करी है। देखो कंपनी है अच्छी, शानदार कंपनी है, कोई शक की बात उसमें नहीं है। ईवी में भी अच्छा कर सकते हैं ऐसा माना भी जा रहा है। लेकिन देखिए एक चीज़ मैं कहूँगा आपसे कि हर बड़ी रफ्तार के बाद ये थका ज़रूर है, तो मुझे लगता है कि यहाँ पर नज़र होनी चाहिए कि थोड़ी बहुत तेज़ी अगर यहाँ से आएगी तो एक डिमांड में श्रिंक आएगा। देखो बाजार अपने ऑल टाइम हाई पे बैठा है, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि अगर थोड़ा बहुत करेक्शन बीच बीच में बनेगा तो यहाँ पर नज़र कर आ, आप रख सकते हैं। देखो अगर है पोर्टफोलियो में है तो रखे रहो, तब बेचने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन फ्रेश बाइंग की जहाँ तक बात है, मैं अभी भी वेट करूँगा एक सौ साठ रुपये के लेवल का, एक सौ साठ एक सौ पैंसठ रुपये के लेवल का। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, बाकी मर्जी आपकी है। इसके अलावा एनालिसिस के लिए जिस पोर्टल का मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code HSA20 का इस्तेमाल करोगे तो आपको 20% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स है यहाँ पर, जहाँ पर आप एक क्लिक में फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग पेनी स्टॉक को ढूंढ सकते हैं। अच्छा डिविडेंड पे करने वाली कंपनी भी आपको मिल जाएगी। इतना ही नहीं, जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स हैं वो क्या खरीद रहे हैं, उनका पूरा portfolio quarter on quarter update के साथ आपको देखने को मिलेगा। और काफ़ी सारे शेयर्स आपको इनके पोर्टफोलियो में ऐसे भी मिलेंगे जिसका नाम तक आपने सुना नहीं है, सुना नहीं होगा। तो जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है और Coupon Code का फ़ायदा उठाइए। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Ashok Leyland के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.